उदाहरण सात। एक रेखा बिंदु एक दो और पाँच दस से गुजरती है। इसकी ढाल ज्ञात कीजिए। चूँकि ढाल बराबर y2 ऋण y1 बटे x2 ऋण x1, यानी दोनों बिंदुओं के y निर्देशांकों का अंतर बटे दोनों बिंदुओं के x निर्देशांकों का अंतर। यहाँ पर x1 y1 1 2 से प्रदर्शित हो रहा है और x2 y2 5 10 से प्रदर्शित हो रहा है, यानी y1 का मान दो है और y2 का मान 10 है, इसलिए y2 ऋण y1 बराबर हम लिखेंगे 10 ऋण दो। ठीक इसी तरह से x2 ऋण x1 की जगह हम लिखेंगे पाँच ऋण एक। ऐसा करने पर हमें मिलेगा दस ऋण दो बटे पाँच ऋण एक। इसे हल करने पर हमें मिलेगा आठ बटे चार जो बराबर होगा दो के। तो हम कह सकते हैं कि एक रेखा जो बिंदु एक दो और पाँच दस से गुजरती है उसकी ढाल दो है। उदाहरण आठ। एक रेखा बिंदु पाँच सात से गुजरती है, इसकी ढाल दो बटे तीन है। इस रेखा पर उस बिंदु के x निर्देशांक ज्ञात कीजिए जिसका y निर्देशांक तेरह हो। हल। रेखा पर स्थित पहला बिंदु पाँच सात है, दूसरे बिंदु के निर्देशांक x तेरह होंगे, इसलिए रेखा की ढाल बराबर दोनों बिंदुओं के y निर्देशांकों का अंतर बटे दोनों बिंदुओं के x निर्देशांकों का अंतर। चूंकि दोनों बिंदु क्रमशः पाँच सात और x तेरह हैं, इसलिए इनके y निर्देशांकों का अंतर तेरह ऋण सात होगा और इसी तरह से इनके x निर्देशांकों का अंतर x ऋण पाँच होगा। ऐसी स्थिति में हमें रेखा की ढाल मिलेगी तेरह ऋण सात बटे x ऋण पाँच। इसे हल करने पर हमें मिलेगा छः बटे x ऋण पाँच। चूँकि प्रश्न में ढाल का मान दो बटे तीन दिया हुआ है तो हम छः बटे x ऋण पाँच को दो बटे तीन से बराबर करेंगे तो हमें मिलेगा छः बटे x ऋण पाँच बराबर दो बटे तीन। इसे हम हल करें तो प्राप्त होगा अठारह बराबर दो गुणित कोष्टक में x ऋण पाँच। इसे हल करने पर मिलेगा अठारह बराबर दो एक्स ऋण दस यानी x बराबर चौदह।
ढाल की तुलना। अभी आपने ढाल को किसी रेखा के अंतराल के दो बिंदुओं के निर्देशांकों के संदर्भ में देखा। आइए इसे एक अन्य संदर्भ में देखते हैं। एक घोड़ा गाड़ी और एक साइकिल किसी एक जगह से एक साथ चलना शुरू करते हैं और इनकी चाल क्रमशः 12 किलोमीटर प्रति घंटा और 16 किलोमीटर प्रति घंटा है। अलग-अलग समय पर इनके द्वारा तय की गई दूरी को इस तालिका में देखा जा सकता है। तालिका देखिए, तय की गई दूरी, घोड़ा गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी और साइकिल द्वारा तय की गई दूरी। घोड़ा गाड़ी जो 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, वो 15 मिनट में 3 किलोमीटर, 30 मिनट में 6 किलोमीटर और 60 मिनट में 12 किलोमीटर चलेगी। इसी तरह साइकिल द्वारा तय की गई दूरी 15 मिनट में 4 किलोमीटर, 30 मिनट में 8 किलोमीटर और 60 मिनट में 16 किलोमीटर होगी। समय और दूरी को निर्देशांक मानकर बनाए गए आलेख को ध्यान से देखें। रेखा OP cycle के और रेखा OQ घोड़ा गाड़ी के आलेख को प्रदर्शित करती है। इन रेखाओं के अंतराल क्रमशः AB और CD हैं, इसलिए AB की ढाल बराबर सोलह ऋण आठ बटे साठ ऋण तीस, यानी बिंदु B और A के y निर्देशांकों का अंतर बटे इन्हीं बिंदुओं के x निर्देशांकों का अंतर, ये हमें सोलह ऋण आठ बटे साठ ऋण तीस के रूप में मिलता है। इसे हम हल करते हैं तो हमें मिलेगा आठ बटे तीस यानी चार बटे पंद्रह। ठीक इसी प्रकार सी डी की ढाल बराबर बारह ऋण छः बटे साठ ऋण तीस, इसे हल करने पर हमें मिलेगा छः बटे तीस यानी तीन बटे पंद्रह। अब आप दोनों ढालों की तुलना करिए, ए बी की ढाल और सी डी की ढाल। ए बी की ढाल चार बटे पंद्रह है और सी डी की ढाल तीन बटे पंद्रह है। स्पष्ट रूप से आप कह सकते हैं कि चार बटे पंद्रह बड़ा है तीन बटे पंद्रह से, इसलिए हम कह सकते हैं ए बी की ढाल सी डी की ढाल से ज़्यादा है। अब ए बी की ढाल को समकोण त्रिभुज ए एम बी में देखिए। ए बी की ढाल बराबर सोलह ऋण आठ बटे साठ ऋण तीस बराबर बी एम बटे ए एम और ये बराबर होगा टेन थीटा वन के। चूँकि कोण बी ए एम बराबर कोण बी ओ एक्स रेखा ओ पी के द्वारा एक्स अक्ष के साथ बनाया हुआ कोण थीटा वन है।
इसी तरह सी डी की ढाल बराबर टेन थीटा टू, जबकि थीटा टू ओ क्यू द्वारा एक्स अक्ष के साथ बनाया गया कोण है। आपने देखा कि किसी रेखा के द्वारा एक्स अक्ष के साथ बनाए गए कोण का टेंजेंट या उसकी स्पर्शज्या ही उस रेखा की ढाल है। स्पष्ट है कि कोण बढ़ने के साथ साथ ढाल भी बढ़ती जाती है। एक और बात यह देखी जा सकती है कि त्रिभुज ए एम बी में ए एम तीस मिनट के समय अंतराल को और बी एम इस 30 मिनट में चली गई 8 किलोमीटर की दूरी को बताता है तथा बी एम और ए एम का अनुपात साइकिल की चाल को बताता है। अतः हम देखते हैं कि यहाँ साइकिल की चाल उसकी रेखा की ढाल को व्यक्त करती है।